Hello everyone, कैसे हो आप सबी लोग आई होगा, आप बहुत अच्छे होंगा और अच्छा सा त्यारी भी चल रही होगी So, आज हम करने वाले हैं लास 6 मंत के सीरीज में Award and Recognition for the month of June अगर आपने प्रीवियस मांत का Awards and Recognition नहीं देखे हैं आई बटन पर मैंने यहां पर वीडियो का लिंक एड कर दिया है आप इसे क्लिक करके वीडियो यहां पर देख सकते हो And इस लेक्षे की जो PDF है वो हम as usual हमारे Telegram चानल पर शेयर करेंगे आपका था साओधी अमेरिको जो आपकी ओईल कंपनी है साओधी अरिविया की थर्ड आपका है ICBC चाइना फॉर्थ आपका है चाइना कंस्ट्रक्शन बैंक और फिफ नमर पर था अग्रिकल्चर बैंक उफ चाइना तो यह आपकी टॉप 5 कंपनी थी बाकी अगर हम कंपनी दिसकस करें तो 6 नमर पर आपका बैंक उफ अमेरिका था देन एल्फबेट जो आपकी पेरेंट कंपनी है गूगल की देन एक्जोन मोबिल फिर माइक्रोसॉफ्ट और आपल तो आपल का आपका 10 रांग था माइक्रोसॉफ्ट का आपका 9 रांग था तो यह भी आपको पता होना चाहिए ठीक है यह कंप्टीज जो कॉमन कंप्टीज है जो काफी द्यूज में रती है तो उनके बारे में एक क्वेशन आपका बन सकता है इसके लाव बात करते हैं इंडियन कंप्टीज कौन सी यह इस लिस्ट में शामिल की गई थी तो टॉप हम कंप्टीज की बात करते हैं पहले नंबर पे आपकी है रलाइंस इंडस्ट्री टीक है जिसकी 45 रांग थी ग्लोबली टिक है प्रीविस एक की आपकी सेहां थी 53 है ना एक सब्काता है स्टेट बंख फिंडिया ये भी बहुत इंप्रेंट है इसकी रेंक आपकी थी 77 रांग एन इसकी प्रीविस रांग थी 1005 रांग टिक है, next is HDFC bank, 128th rank इसकी थी, then 163rd rank of ICICI bank, 226th rank of ONGC, and again HDFC जो आपका था, Housing Development Finance Corporation, ये इसकी रांग थी आपके 232, फिर आता है आपका 336th rank पे, 363 rank पे, Life Insurance Corporation of India, and then Tata Consultancy Services, 387th rank पे, तो ये टॉप आपकी जो 400 companies थी, ठीक है, उनकी list में, जितनी Indian companies थी, शामिल थी, उनकी list में आपको दे दी है, जिनसे question आपका बन सकता है, ठीक है, Now next question है, as per the 2022 Burgundy Private Hunar India 500, a 6 month update, basically जो ये list release की जाती है, इसमें most valuable non-state-owned companies जो इंडिया के होती है, उनको शामिल किया जाता है, ठीक है, अब यहाँ पे कौन सी country ने, कौन सी company ने top किया है, which company topped the India's most valuable company with a valuation of 16.37 lakh crore, so answer यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, that is option number A, Reliance Industries Limited ने इस list को top किया है, which is followed by Tata Consultancy Service, ठीक है, next आपका आता है, third number पे HDFC bank, fourth पे आपका है ICIC bank, and fifth number पे है आपका ITC, तो यह आपके top 5 companies थी, इसके, इसके अलावा यहाँ पे आपको note करना है, यह जो आपकी report थी, यह किस ने release की थी, burgundy private access banks, private banking business along with the winner India, इनोनों के combination से, इसे release किया गया था, और यहाँ पे जो companies आपकी इस list में शामिल की जाती है, इस report में जो शामिल की गई थी, उसमें minimum जो value चाहिए होती है इस company को, register करने के लिए या बोचिप तो इस list में आने के लिए वो आपकी होती है, 5500 करोर की, इतना यहाँ पे value इसके होनी चाहिए company की, which is somewhere around 672 million US dollar, इसके अलावे यहाँ पे आपको क्या note करना है, अगर most valuable unlisted companies की यहाँ पे बात की जाए, तो top number पे आपका था serum institute of India, जिसके value थी 1.92 lakh करोर, next है national stock exchange of India, NSE, which is 1.65 lakh करो, and third number पे आपका आता है बाइजोस, जिसके valuation थी 69,100 करोर, ठीक है? Now next is, which among the following personalities as a recipient of a 2022-2023 NWO Spinzoa Prize, the highest scientific award in the Netherlands? So जो आपका Spinzoa Prize है, यह आपका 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 जोता गुपता है, इनको यह अवार्ट दिया गया है, along with the topic years, तो दो आपके जो best researchers थे, उनको यह अवार्ट दिया गया है, and जूता गुपता जो बनी है, यह आपकी 12th researchers है, University of Amsterdam से जिनको यह अवार्ट दिया गया है, ठीक है? तो आपसे इनको जो आपका मिला है, अब आपसे यहापका हो जाएगा, optional body, both A and B are correct, इसके इलावा यहाँ पर एक और प्राइस दिया गया था, it is your Stephen Prize, इसका नाम के है Stephen Prize, जो आपका दिया गया है, ब्रहम नाटुवा को, along with the Korean Prince, जो प्रोफेसर है आपके law and information technology के at the Tilburg University, fine? Next question है, नेट्स क्रिशन है, नेट्स क्रिशन है, नेट्स क्रिशन है, नेट्स क्रिशन है, अब आपको पहले तो नोट करना है, जो यह अवार्ड है आपका, Royal Society of Literature, Christopher Brand, यह आपका 5th edition था, ठीक है, it was the 5th edition, अब जो यह आपका वार्ड है, यह दिया जाता है, old writers को, ताकि उन्हें encourage किया जा सके, अब बात करते हैं इस novel की, जो यह novel है, यह किसने लिखी है, यह लिखी है, Paterson Joseph ने, अब जो यह novel है, it is about the first black man, जिसने vote किया था, England में, ठीक है, Charles Ignatius Sancho जो है, यह आपके पहले ऐसे black man थे, जिन्हों ने England में vote किया था, तो इसलिए यह चीज़ इंपोर्टन हो जाती है, ठीक है, अब नेक्स आपको question है, the Rishi Sunak PM of United Kingdom, honored Rajinder Singh Dhat, जो आपके 101 year के है, he is a retired British Indian Sikh soldier, with a UK points of flight award, and dash edition of India Global Forums, annual UK India Week, 2023 reception in London, UK, so answer यहापका हुजएगा, it was the 5th edition, June के मन्त में आपका India Global Forums, 5th annual UK India Week आपका हुआ था, जहापे इनको यह award दिया गया है, अब जो UK point of flight award है, यह क्यों दिया जाता है, यह ऐसे person को दिया जाता है, जिनका contribution अपनी country के लिए, मतलब अच्छा contribution होता है, और उनके contribution से, बाकी लोग भी inspire होते हैं, अच्छे काम करने के लिए, ठीक है, अब जो UK point of flight award है, यह inspired है, US के point of flight award से, ठीक है, जो 2014 में launch किया गया था, ठीक है, नाव नेक्स यहाँ आपका question है, यह young scientist को encourage करने के लिए, ठीक है, promote करने के लिए उनको यह award दिया जाता है, ठीक है, और first time यह award दिया गया है, जिसकी establishment आपके की गई थी, 2021 में, ठीक है, इसके बारे में भी detail में देखेंगे, answer यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, that is option number B, 25 new trades, अब यहाँ पर, इसको जो है, UNESCO ने, along with all Faison Foundation, जो आपकी Saudi Arabia के हैं, इन दोनों ने मिलके, इस award को जो है, established किया है, अब यह award दिया जाता है, आपका, ऐसे जो आपके scientist होते हैं, जो basically बिलोंग करते हैं, STEM से, Science, Technology, Engineering and Mathematics, इन फील्ड से जो बिलोंग करते हैं, जो इन में अच्छा काम करते हैं, और इनकी age, जो 40 होती है, या decent 40 होती है, उनको यह award जो है, वो दिया जाता है, ठीक है, अब यहाँ पर आपको नोट करना है, कि जो यह award है, हर दो साल में दिया जाता है, इन में से ही यह award दिया जाएगा, जैसे एफरिका हो गया, अरब सेट्स, एशिया और पसिफिक, यूरोप और नॉर्थ अमेरिका और लेटिन अमेरिका और कैल्बियन, तो इन रिजन से ही यह award जो है, उनके लोगों को दिया जाएगा, ठीक है, अब यहाँ पर डिस्कस करते हैं, इस बार 5 आपके लिटरेट्स कौन थे, कौन यहाँ पर आपके winners थे, इस award के, ठीक है, तो पहले आपके है, डॉक्टर फेडरिको एरल, जो अरजंटीनिया के हैं, और इन्होंने इस्टाब्लिश किया है, यहाँ पर आपके लिटरेट्स करते हैं, यहाँ पर आपके लिटरेट्स करते हैं, रहने वाली हैं, ठीक है, she retrieved ancient DNA from human remains and sediments, इस वज़े से इनको यह award दिया है, नेक्स्ट आपका है, डॉक्टर हेशम ओर्मन, जो एजिप्ट के रहने वाले हैं, और इन्होंने डेवलाब किया है, toolbox that revolutionize the creation of efficient semiconductor chips, तो basically, जो semiconductor chips है, वो अब कम टाइम में और significant time में, जो है, easily create की जा सकेंगी, for your computer, phones, और electric vehicles, नेक्स्ट है, डॉक्टर जेलन वेलर्दिक, जो आपके सर्विया के रहने वाले हैं, इन्होंने डेवलाब किया है, innovative ecological extraction process, औप्टेन करने के लिए आपके products from the aromatic and medicinal plants, नेक्स्ट प्रेशन है, नेम्दी ब्रांड that topped the India's most valuable brands, आस पर the India 123 brand finance report, यहां पर आपको नोट करना है, कि जो इंडिया 123 brand finance report है, यह report इंडिया के जो most valuable brands है, और strongest Indian brands जो है, उनके एक list release करती है, तो इसी के बारे में अभी हम बात करेंगे, तो question यहां पर क्या बोला जा रहा है आपको, कि इंडिया का most valuable brand जो है, जो top का आपका brand था, वो इस साल कौन सा है, तो answer आपका हो जाएगा, option number A, that is Tata Group, और last year भी यही आपका top brand जो है, वो बनाता, ठीक है, which is followed by Infosys, पहले नबर पर क्या हो गया, Tata Group, second is your Infosys, third आपका LIC है, and fifth is your Reliance Group, यह चीज़ आद रखनी है, इसके अलावा यहाँ पर अगर हम बात करें, six number की, तो State Bank of India six number पर है, तो यह भी आपको question बन सकता है, seventh पर आपका था Mahindra Group, which is followed by Wipro, जो आपका eighth पर था, then ninth is your HDFC Bank, and tenth is your HCL, ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर बात कर लेते हैं, इनकी जो आपका valuation थी, ठीक है, कितनी value इसकी है अभी, आप्रिजन, टाटर ग्रूप की है अपकी, 26,381 million, next आपका है, 13,000, 10 million, and then 9,756 million, and so on, इसके अलावा हम यहाँ आपको बात करते हैं, इंडिया के जो top strongest brand है, पहले नबर बे आपका आता है, ताज, जिसकी rank आपकी दी, 78, ताज होटेल्स जो है, ठीक है, next is Amun, third आपका है ब्रिटानिया, fourth is Jio Group, and fifth is your Royal Enfield, तो इनकी rank में यहाँ पर दी हुई है, out of 100 यहाँ पर बात की गई है, top 100 की लिस्ट यहाँ पर रिलीस की जाती है, by the brand finance, जिसका headquarter आपका London में located है, ठीक है, कहाँ पर located है, brand finance का आपका headquarter है, London में, ठीक है, और इसके chairman कौन है, इंका नाम है, David Hag, क्या नाम है, David Hag, ठीक है, next application है, recently in June, the Jadir Sudhakar Bakan has received UNESCO's 2023 Michael Batis Award for the Biosphere Reserve Management, he is a currently director of which among the following Biosphere Reserve in India, so answer है, आपका है optional body, that is Gulf of Manar के, जो है, यह currently director है, यह चीज़ आद अटनी है, इसके अलाबा, जो यह award है, आपका, कब दिया गया है, 14th of June को, ठीक है, 14th of June को यह award दिया गया है, इन्दी Paris, France, अब यहाँ पर यह जो award है, इसके शुरुवाद कब की गई थी, 2005 में इसके शुरुवाद की गई थी, और इसका नाम रखा गया है, French Scientist के नाम पर, जिनका नाम था, Michael Batis, ठीक है, यह चीज़ जयाद रखनी है आपको, इसके अलावा, Headquarter कहां पर यह युनिस्को का, यह अपका है, Paris, France में, और इसके नारेक्टर जनल कौन है, इनका नाम है, Andrew Osley, ठीक है, क्या नाम इनका, Andrew Osley, ठीक है, ना नेक्स्ट आपको क्षिशन है, नेम दे पसनालिटी, इसके बारे में देख लेते हैं, बेसिकली, इकबाल महीश एक पाकिस्तान का बच्चा था, जिसे 4 साल की उमर में, बेश दिया गया था, स्लेवरी करने के लिए, ठीक है, कापट, बेसिकली, कापट, वीवर के लिए, इसको बेश दिया गया था, बट, इसने बड़ी मुश्किल से, 10 साल की उमर में, वहाँ से एसकेप किया, और अपनी आपवीती लोगों को बताई, ठीक है, इसी वज़े से, इसकी ब्रेवरी के लिए, इसको एक अवार्ड भी दिया गया था, बच्चे को 1994 में, जिस अवार्ड का नाम था, रीबुक यूमन राइट अवार्ड, ठीक है, क्या नाम था, रीबुक यूमन राइट अवार्ड, बट, कुछ साल बाद, जब ये 12 साल तक का हुआ, ठीक है, 12 साल का जब ये हुआ था, तो पाकिस्दान की लोगों ने ही, इसको मार दिया था, क्योंकि इसने एक अच्छा कदम उठाया था, ठीक है, लोगों को ये अवेर करता था, कि आपको इस चीज़ से कैसे निकलना है, उनको प्रोचसाहित करता था, इसी वज़े से वहाँ के लोगों ने इसको मार दिया था, ठीक है, अब इसी बच्चे के नाम पे इस अवार्ड का नाम रखा गया है, जिसका नाम है इकबाल मश्य, ठीक है, अब ये अवार्ड जो है, 2023 में किसे दिया गया है, तो ललिता नटरंजन को, जो आपकी चिन्नाई-based lawyer activist है, और इनके efforts के लिए, basically अवार्ड दिया क्यों जाता है, ताकि जो चाइड लेवर है, उसके against में कोई काम कर रहा है, या उसको reduce करने के लिए, को international level पे अगर कोई काम कर रहा है, तो उस individual person को, या किसी organization को, जो इस efforts को कर रही है, उन्हें यह award दिया जाता है, तो 2023 का award दिया गया है, ललिता नटरंजन को, तो यह चीज़ आपको याद रटनी है, इसके इलावा, यहापे आपको एक और चीज़ ध्यान में रखनी है, कि 2000 में, 2000 in 2000, पहला World Child Prize for the Right of Child, यह दिया गया था, इकबाल मशी को, यह मर्नो प्रांथ इनको यह award दिया गया था, ठीक है, यह चीज़ आपको ध्यान में रखना है, इसके इलावा, 2022 में इकबाल मशी award किसे दिया गया था, Blue Dragon Children's Foundation of Vietnam, ठीक है, वियतनम की organization है, जिनने यह award दिया गया था, 2022 के लिए, ठीक है, इसके इलावा, अगर हम बात करें, 2020 में यह award दिया गया था, युगांडा के आपके person है, डामन वामरा को, 2019 में यह award दिया गया था, आपका कैसा, आस्परेंजा, जो आपके पनामके हैं, यह अपके फिलिबन के हैं, इन्हें 2017 में यह इकबाल मसी अवार्ड दिया गया था, इसके लावा 2016 में सोनिया पेरे, जो आपके डॉमिनिकन रिपप्लिक के हैं, इन्हें 2016 में यह award दिया गया था, इकबाल मसी का, आपके यह चीज़ आपको यहाँ पे याद रखने हैं, आपके यहाँ पे यहाँ पे याद रखने हैं, इनका नाम है, प्रेमेंद्र राजमेहता और इसके CEO कौन है, वरिंदर S. कवर, और हैड़कोर्टर के यहाँ पे बात करें, तो इसका हैड़कोर्टर आपका निव डेली में हैं, ठीक हैं? नेक्स्ट क्वेशन है, इन का रखने में अटेर रखने हैं, तो इसका है कर दो, इनक्स्ट कुलबूर्टर आपकोर्ण भांटर के यहाँ, टिक है इन्हें जो है रीसेंट ली गवर्नर ओफ यर अवाट दिया गया है वाट फॉट था थूटावसंट वज्टी तरी अब में इनका जो किस वज़े से इनको यह वाट दिया गया है क्योंकि इन्होंने मेजर रोल प्लेगा था कोवी-19 में फिर रॉश्या-उक्रेण वा इन्डिया के जिने यह वाट दिया गया है अब प्षुच्ण यहापे क्या पूछा है कि सबसे पहले गवर्नर कौन थे जिन्ने इस अवाट से समानित किया गया था तो आंसर यहापे आपका हो जाएगा इस रगूराम राज ठीक है अब मुझे कौन से नंबर के आपके जो for Lifetime Achievement by the Charles Willon Foundation for the French Translation Compilation of Essays Title Azadi 2021 So answer है आपका हो जाएगा यह award दिया गया है Arundhati Roy को Answer here is option number D अब यहाँ पर आपको एक चीज़ नोट करना है जो यह आपका award है European Essay Prize यह award ऐसे books यह आपका essay author को दिया जाता है जिनके जो thoughts हैं वो एक evolution लाते हैं तो answer यहाँ पर क्या है option number D Arundhati Roy को 45th European Essay Prize जो है दिया गया है इससे पहले इन्हें Booker Prize भी दिया गया है in 1997 जो इनकी पहली novel थी जिसका नाम था God of Small Things तो रिसेंटली जो नाशनल वोटर अवाज हैं 2022 के यह present किये गए थे बाइदी जगदीव धांकर जी जो हमारे Vice President है इन्होंने total 41 winners को जो है in award को दिया है in a 11 categories तो यह आपको कभी पूछ लिया जाता है कि कितने winners यहाँ पे थे जिनको यह award दिया गया है तो total 41 यहाँ पे members थे इसके अलावे यहाँ पे आपको note करना है कि 4th edition था edition भी पूछ लिया जाता है कौँसा edition था? National Water Awards का तो 4th edition था जो आपका New Delhi में head हुआ था अब 1st यहाँ पे कौँसा ऐसा state है जिसने best state category में top किया है तो answer आपका हो जाएगा option number A that is Madhya Pradesh second number पे आपका था Odisha and third number पे Bihar and Andhra Pradesh था ठीक है यह चीज़ आपको याद रखनी है इसके अलावा यहाँ पे आपको पूछे आ सकता है question National Water Awards जो है इसकी शुरुवात कब की गई थी तो 2018 में जो है आपका National Water Awards की शुरुवात की गई थी इसके अलावा बाकी अगर हम काटिग्री से आपके देखें तो पहली आपकी आती है Best District जिसमें गंजम डिस्टेक आपका पहले नंबर पता ओफ दी ओडिसा नमकल डिस्टेक ऑफ तमिलनाडू दैन आदिलाबाद औफ तिलंगाना Best Urban Local Body में सबसे पहला नंबर है Chandigarh Municipal Corporation, Indore Municipal Corporation, then Surat Municipal Corporation along with the Malkapur Municipal Council of your Maharashtra Next is Best Media की बात करें Advanced Water Digest Private Limited जो आपका Guru Gram, Haryana की आपकी कंपनी है ठीक है इसे सबसे पहलें रांक दिया गया है Then second आपका है Center for Environment and Sustainable Development of JNK Next Regional News Unit All India Radio Guwahati Asam यह second number पर थे, third पर आपका आजाता है Network 18 Gautam Buddhnagar जिसका Headquarter है देखे जो लोकेरिड है आपका उत्रप्रदेश में Next आपकी काटिगरी है Best School which is your Jamiyad Pura Primary School of Gujarat Then KGBV School of Andhra Pradesh Next आपका है Government Senior Secondary School of Jodhpur in Rajasthan Next आपका काटिगरी है Best Institution for Campus Usage Shri Mata Vaishnodewi Shri Board जो आपका जबुएन कश्मीर का है Then Moolana Azad National Ubudu University of Hyderabad Telangana Central University of Punjab जो लोकेरिड है भटेंडा पंजाब में Now next category आपकी आती है Best Village Panchaat जो आपका है Jagannath Puram Village of Telangana Then Kadavur Village Panchaat of Tamil Nadu and Manikkal Village of Village Panchaat of Kerala Next is Kedegaon Village Panchaat of Maharashtra Then Mayakardip Village of Village Panchaat of the Meghali Now next आपका आता है बाकी categories जैसे आपका हो गया Best Industry Award ये दिया गया है आपका Begu Sarai की आपकी कमपनी है Industry है Baruni Thermal Power Station Then Best NGO की बात करे Arpan Seva Sansthan Udaipur Rajasthan Best Water User Station It is Sanjeevani Piyat Sahakari Mandali Limited जो आपकी नर्मदा गुजरात की है Then next आपका है Best Industry for CSR Activities It is your HCL technology जो लुकरेड है आपका Tamil Indy Noida Uttar Pradesh Next आपका है आपका ये आपका question है Recently in June the Ministry of Culture has named Gita Press Gorakpur As the awardee of a Gandhi Peace Prize for 2021 The Gandhi Peace Prize was instituted in which year? So Gandhi Peace Prize आपका जो 125th birth anniversary थी गांदी जी की On 1995 इसे जो है इसकी शुरुडवात की गई थी Made motive क्या होता है इस prize का That is कि ऐसा कोई person या institution जो गांदी जी की विचारधारा को जो है आगे spread कर रहा है उन्हें ये award जो है दिया जाता है ठीक है ये चीज़ा को ध्यान में रगनी है अब यहाँ पे 2021 का जो ये award है ये किसे दिया जा रहा है Gita Press Gorakpur को विचिजिंदी उत्तर प्रदिश ठीक है अब ये जो प्रेस है ये world का largest publisher है इसके अलावा इसने अभी तक जो है ठीक है somewhere around 41.7 करोर books जो है वो अरड़ी publish कर चुके है ये and सबसे जादा इन्होंने यहाँ पे publish की है जो भगवत गीता है ठीक है इसकी somewhere around आपके 16.21 करोर books जो है प्लस करो जो है books इन्होंने अरड़ी publish कर चुके है अब एक question यहाँ पे ये पूछा सकता है आपको कि 2020 का जो प्राइस था वो किसे दिया गया था तो गान्दी पीस प्राइस 2020 का दिया गया था बांगलादेश के आपके परसन है जिनका नाम है बांगा बंदू, शेख, मुझी बुर, रह्मान ठीक है आप सोच रहा होंगे ये अवाड तो इंडिया का है तो ये जो अवाड है ये ऐसा नहीं कि इंडिया के लोगों को ही दिया जाएगा ये इंडिया के institutions को ही दिया जाएगा अगर दूसरे देशों से भी कोई person या कोई institution ऐसा होता है जो इनकी गांदी जी की philosophy पर काम कर रहा है तो उन्हें भी ये जो अवाड है वो दिया जा सकता है तो आप से आपके आपका question है इनको ये अवाड जो है दिया जाएगा 22 October 22nd October 2023 को ये अवाड दिया जाएगा और इनका जो इनका लिटरी वोक है उस वज़े से इनको ये अवाड दिया जा रहा है प्लास इनका जो positive attitude था इनके काम के लिए जैसे इनको बहुत सारे घंकिया भी मिल रही थी कि जो ये काम कर रहे थे बच स्टिक इनको अपना positive attitude यहाँ पर दिखाया और इसी वज़े से इनको ये अवाड यहाँ पर दिया गया है इसके अलावा यहाँ पर इनक अधर अवार्ट कौन कौन से तीक है है जैसे 2019 में इनने Belt Literary Award दिया गया था फिर 2019 में Swiss Freethinker Award भी यहाँ पर दिया गया था और 1981 में इन्हें Booker Price से भी नमाजा गया था इनकी second novel के लिए जिसका नाम है Midnight Children's ठीक है? ना नेक्स अब कुशन है According to the report title Ranstad Employer Brand Research यहाँ रइब आर जो आपकी एक HR Service Industries है इंडिया के मोस्ट अट्राक्टिव इंप्लॉयर ब्रैंड की तो सबसे टॉप पर आपका कौन सी कंपनी आती है तो आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा इस टार्टा पावर ठीक है सेकें नमबर पर एमाजॉन थर्ड आपका जाता है टाटा स्टी लिमिटेड फूर्थ आपका है टाटा कंपनी सेर्विस और फिफ्फ नमबर पर आता है इंडिया में ये कौन-कौन से हैं, पहला आपका आता है Automotive, जिसमें 77% का यहाँ पर डेटा दिया गया है Next आपका है Information Technology and Telecom which is 76% Now next आपका है Fast Moving Consumer Goods FMCG, Retail and E-Commerce which is your 75% इसके अलाबा, जो आपका REBR है, इन्होंने Recently अपने Chief Marketing Officer को अपोइंट किया गया था, इनका नाम क्या है Revati Ragunath, ठीक है क्या नाम इनका Revati Ragunath जो आपके यहाँ पर Chief Marketing Officer बनाए गए थे Now next आपका कुशन है Recently in June, when climate change turns violent a documentary film of Dash won the 4th edition of Health for All Film Festival, that is HAFF, जो आपका initiate किया गया था 2019 में by the World Health Organization यह चीज या अधर्टनी है यह अपका कहां पर held हुआ था Geneva Switzerland में under the Climate Change and Health Film Category So, इस category के under आपका when climate change turns violent जो है इस documentary को यह वाट दिया गया है अब यह जो documentary है यह कौन सी country की है तो answer यहाँ पर आपका हो जाएगा That is option number D India की यह आपकी documentary है Which is directed by the Vandita Saria from the Rajasthan इसके अलाबा South East Asia region में एक और फिल्म को यहाँ पर यह वाट दिया गया था Under the Better Health and Well-Being Category इस फिल्म का नाम आपका क्या है One in 36 Million Story of a Childhood Lean Poisoning in Bangladesh जो यह आपकी जो documentary है यह बांगलदेश की documentary है पहली वाली इंडिया की थी यह वाली आपकी बांगलदेश की है और इसे direct किस ने किया है Aifur Rehma Mitali Das and it is produced by the Pure Earth बांगलदेश ठीक है Now next यहाँ पर आप देख सकते हो Other categories कौन कौन सी थी जैसे UHC Grand Prix जिसमें Jonathan Miracles Feet को जो है Award दिया गया था ठीक है Next आपकी आजाती है Health Emergencies Grand Prix Nursing Facing COVID Special Prize Sexual and Reproductive Health and Right Film इसमें Volvo and Dyna जो है इस documentary को जो है यहाँ पर दिया गया है Then next category आपकी आजाती है Student Film Prize जिसमें Gasping for Life को दिया गया है फिर Special Prize for Very Short Film इसमें Mirrors को अवार्ड यहाँ पर दिया गया है ठीक है Now next question है The Sahity Academy recently declared the list of a Dash recipient of its Bal Sahity Puraskar and Dash winners of its Yuva Puraskar for the year 2023 So answer यहाँ पर आपका हो जाएगा 22 recipients आपके हैं Bal Sahity Puraskar के and जो आपका Yuva Puraskar है उसके लिए 20 recipients यहाँ पर हैं ठीक है So answer is Optional Buddy 2022 and 22 and 20 These are the recipients of Bal Sahity Puraskar and Yuva Puraskar for the year अब Sahity Academy जो है यह organization आपके आती है Ministry of Culture के अंडर जिसके President कौन है इनका नाम है Mada Koshik इनका नाम आपको पुछिया सकता है अब जो Bal Sahity Puraskar है इसे established कब किया गये था 2010 में वेरस आपका Yuva Puraskar को established किया गये था 2011 में तो यह establishment year भी आपको पुछिया सकता है अब यहाँ पर आप वीडियो पॉस करके देख सकते हो यह सारी लिस्ट मैंने आपको mention की हुई है ठीक है और यहाँ पर आपको note करना है जो Bal Sahity Puraskar था इस साल यहाँ पर कोई award नहीं दिया गया है Kashmiri language को and Moneypur language के जो award है यह बाद में declare किया जाएंगे यहाँ पर आपको इसकी सारी लिस्ट यहाँ पर mention हो जाएगी इसके लावा यहाँ पर और क्या note करना है कि जो मिथाली मनिपूर अन संस्कृत के जो award है यह डिकलेर किया जाएंगे बाद में यह चीज़ इनने mention की है इसके लावा ओडिया लांगविज का इस बार यहाँ पर कोई अवर्ड नहीं दिया गया है ठीक है ना नेक्स्ट इस Name the personality who has topped the 11th edition of Forbes top 50 CMO 2023 list यहाँ पर जो William White है Walmart के इन्हें जो है इन्होंने इस top CMO के list को top किया है तो आज से यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा इस option number A where is second number पर आपके थे Markle, Markondis, Connie, Brams, Greg, Jovic and Rick, Janwen यह सारे आपके second, third, fourth and fifth number पर थे यह साथ आपको याद रखनी है इसके लावा अगर हम top Indian CMO उसकी बात करें तो 10th overall जिनकी 10th रांग थी इनका नाम है Harish Bhatt जो आपके Tata के CMO है then असमिता दूबे जो आपके Loral की CMO है इनकी रांग थी 21st then आपके सुमित विर्मानी जो इनफोस के आपके CMO है इनकी रांग थी ग्लोबली 41 ठीक है यह सारी चीज़ें आपको याद रखनी है इसके अलावा यहाँ पे आपको नोट क्या करना है कि Forbes ने CMO Hall of the Fame जो 2022 में इन्होंने देना स्टार्ट किया है और यह कब क्यों इनिशिट किया गया था क्योंकि 10 साल आपके complete हुए था Forbes को पिछले साल 2022 में इन्होंने 17 लोगों को Hall of the Fame जो है Forbes CMO Hall of the Fame दिया था बट इस बार सिफ Morgan Flatley ही है जिने यह आपका 5-time appears होते हो ठीक है तेन ही आप इस Hall of Fame के लिए eligible हो और सिर्फ इस साल Morgan Flatley ही है जो इस लिस्ट में शामिल हो पाए है ठीक है Now next question है Name the organization that was honored with the Olympic Cup for 2021 by the International Olympic Committee IOC for its exceptional contribution to the success of the Olympic and Paralympic Games Tokyo 2020 So answer यहापका हो जाएगा that is World Health Organization को यहाँ पे Olympic Cup से नवाजा गया है for 2021 ठीक है तो answer यहाँ पे अपका क्या हो जाएगा It is option number B and जो World Health Organization के आपके Director General है ठीक है इनका नाम क्या है Tedros Gavris इनको Olympic Order present किया गया था by the President of International Olympic Committee जिनका नाम है Thomas Butch ठीक है यह चीज़ याद रपनी आपको Now next is which among the following Indian companies featured on a time 100 most influential companies 2023 तो answer यहाँ पे आपका हो जाएगा India की जो आपके Misho है और NPCI है इन दोनों को इस list में शामिल किया गया है which is your most influential companies 2023 answer is option number E both B and C are correct अब यहाँ पे इन्हें describe किया गया है Misho को describe किया गया है as an innovative retailer and NPCI को describe किया गया है connecting commerce से ठीक है Now next आपको question है The President Ghandraupadi Murmu presented how many distinguished service award at defense investiture ceremony second held at Transpati Bhavan in New Delhi Delhi So answer यहाँ पे आपका हो जाएगा option number D that is 85 medals यहाँ पे जो है present किये गए थे by the President of India and यह यह medal है यह Indian armed forces and जो आपका Indian Coast Guard होते है इनके personals को दिये जाते है ठीक है चाहिए वो retired हो या आपके serving हो जो एक मतलब एक अच्छा काम करते हैं exceptional काम करते हैं ठीक है उनको यह award दिये जाते हैं आप कौन-कौन से awards इसके अंडर है जैसे आपका हो गया एक अती वसिष्ट सेवा medal जिसे initiate किया गया था जिसके शुरुबात की गई थी आपके 26 January 1960 में इसके शुरुबात की गई थी और initially इसका नाम था वसिष्ट सेवा medal जिसे रिनेम कर दिया गया था 1967 में अती वसिष्ट सेवा medal इसके बाद एक medal यहां पर दिया गया है आपका बार टू एवी एसम आती वसिष्ट सेवा medal इसके बाद तीन मेडल आपके दिये गए है उत्तम युद्ध सेवा medal के लिए जिसके शुरुबात again 26 June 1980 को किये गई थी फिर आता आपका परम वसिष्ट सेवा medal कितने दिये गए हैं तो 52 दिये गए है next question है जो आपका Mumbai based company है Mumbai based organization है इन्हें जो है UITP award 2023 का दिया गया है इन्होंने receive किया है UITP award which is your Union International Days Transport Public जो आपका most prestigious award है जो public transport के लिए दिया जाता है under the climate and health category कौन से category के अंदर दिया गया है climate and health category के अंदर at the UITP Global Public Transport Summit head in dash आप जो ही आपका UITP Global Public Transport Summit था यह कहाँ पे हुआ था यह आपका 7 June से 8 June हुआ था आपका Barcelona, Spain में ठीक है answer यहाँ पे क्या है आपका option number C Barcelona, Spain में इसके साथ साथ जो Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry है FICCI है इन्होंने भी जो best आपकी organization है इसे award दिया है for the excellence in the smart mobility category कौनसी category में? Smart mobility category में FICCI ने ने award दिया है next question यहाँ पे आपका है नेम दी personality who has been honored with the India Global Forum UK Special Award Global Indian Icon of the Year Award at the 5th Annual UK India Awards so answer यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा that is Global Indian Icon of the Year Award दिया गया है मेरी कौम को तो answer here is option number B और अभी recently हमने जुलन गोसाओनी जी का भी पढ़ा था कि इन्होंने वर्ल क्रिकेट कमिटी जॉइन की है यॉन मॉर्गन और लीडर नाइट के साथ इसके अलावा यहाँ पे और कौन-कौन से अवास है जो यहाँ पे दिये गए है इंडियन फिल्मेकर जो आपके शेकर कपूर है इनको यहाँ पे IGF UK Special Award दिया गया है Lifetime Contribution of UK-India Relations और इनको जो है इनकी जो मूवी है Elizabeth the Golden Age इसको नॉमिनेट किया गया था Oscar के लिए ठीक है नेक्स यहाँ पे है Indian High Commissions Cultural Arm जो आपका है Nehru Center in UK इससे दिया गया है आपका IGF UK Special Award Significant Contribution के लिए नेक्स इस The Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry that is FICCI UK इन्हें यह अवार्ड दिया गया है Business Promotion Organization of the Year Award Then Market, Airnet of the Year Award दिया गया है Crowd Invest Co, Consultancy of the Year Sinem S4, Legal Practice of the Year that is your Cyril, Amal Chan Mangaldas Financial Services Organization of the Year ICCI Bank UK Next is Technology Company of the Year Emphasis Last आपका आता है Social Impact Project of the Year यह दिया गया है Action Aid UK Now next I have a question, recently in June the Star Alliance Company won the World's Best Airlines Alliance Award for Singapore Airlines for the 5th year At the Skytrax 2023 World Airline Awards, the World Airline Awards begin in Dash So World Airline Award जो है इनकी शुरुआत आपकी 1999 में की गई थी तो answer आपका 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 जो Star Alliance है, basically it is the launch of a Los Angeles International Airport और इससे एक और यहाँ पर टाइटल दिया गया था एक और अवार्ड यहाँ पर दिया गया था जिसका नाम है Best Alliance Launched for the 7th year साथवे साल इसको यह वाड दिया गया है इसके साथ साथ यहाँ पर आपका और क्या क्वेशन बन सकता है कि 2023 की आपकी वर्ल्ड की Best Airline कौन सी है तो पहरे नंबर पर आपका आज आता है it is a Singapore Airline ठीक है कौनसी Airline है Singapore Airline Second Number पर आज आती है आपकी Qatar Airline and third number पर आपकी जो है Airline आती है Japan की जिसका नाम है ANA All Nippon All Nippon Airways ठीक है यह आपकी Japan की Airline है तो सबसे बेले नंबर पर Singapore, second पर Qatar and third पर Japan की Airline ठीक है इसके अलावा जो मिशल साटर है यह फोर्थ परसंट है जिनको यहां पर दिया जाएगा और इनने कौन सा अवार्ड दिया जाएगा जीन हर्षॉल्ट हुमानिटरियन अवार्ड टिक है यह सारी चीज़ घ्यांद में रखनी है आपको नाव नेक्स आपको कुशन है विच अमांग द फॉलिंग परस्नालिटी इस रिसंटी इन जून अवा जो डिसिजन था वो विडियो आपको लिया था ठीक है आई हो काई आपको यह वीडियो पसंद आया हो अगर पसंद आया तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और हमारे साथ जून दिलिए हमारे चैनल को सुश्काइब कीजिएगा अगर आपके कुछ सेजिशन है तो